शनिवार को National Rural Development and Research Society के टेक्नो पार्क का उद्घाटन किया गया, जहां केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी एवं मोटिवेशनल स्पीकर जया किशोरी प्रमुखता से उपस्थित रही। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भावी इंजीनियरों से बातचीत की। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि जिन विद्यार्थियों में प्रतिभा है उन्हें शहर के साथ विदर्भ की आवश्यकता और क्षमता को पहचान कर शोध की दिशा तय करनी चाहिए। आयात कम करने, निर्यात क्षमता बढ़ाने और भविष्य को पकड़ने वाला शोध समय की जरूरत है। इस मौके पर उन्होंने भावी इंजीनियरों से बातचीत भी की। मोटिवेशनल स्पीकर जया किशोरी, पूर्व विधायक सुधाकर कोहले, दीपक चाफले, रंजीत चाफले, प्रिंसिपल बी जी अरपुरे, प्राचार्य पी जे पराते, प्रबंधक निदेशक रसिका चाफले की मुख्य उपस्थिति रही। इस अवसर पर नितिन गडकरी ने कहा कि ज्ञान एक महान शक्ति है और इस ज्ञान से गौरव पैदा करना समय की मांग है। इसलिए जो छात्र इंजीनियरिंग कर रहे हैं उन्हें यह पहचानने में सक्षम होना चाहिए कि हमें किस व तकनीक और शोध की आवश्यकता है।
Suryoday College of Engineering and Technology इस संस्था में आज के इस समारोह में उपस्थित माननीय जया किशोरी जी, जो आध्यात्मिक गुरु भी है और मोटिवेशनल स्पीकर भी है, मेरे सहयोगी पूर्व विधायक सुधाकर कोहले जी, संस्था के अध्यक्ष श्री दीपक चाफले, श्री रंजीत चाफले, प्राचार्य doctor V G Araspure, C E O doctor P G Parate, M D doctor Rasika Chaphale, उपस्थित सभी विद्यार्थीगण और उपस्थित सभी भाई और बहनों, सबसे पहले मैं विशेष रूप से Suryoday College of Engineering and Technology इस कॉलेज के जो मैनेजमेंट कंट्रोल करने वाली संस्था है National Rural Development and Research Society, इनको हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। तरफ विज्ञान रिसर्च इसको भी आत्मसात करिए और दूसरी ओर जीवन मूल्य, धर्म, नीति अपनाकर अपने व्यक्तित्व को ही पूर्णांक की ओर ले जाकर परिपूर्ण बनने की कोशिश करिए।
पैसे से, संपत्ति से सब सुख खरीदी नहीं किए जा सकते। घर में मर्सिडीज गाड़ी है, बंगला है, सब कुछ है, पर घर का एटमॉस्फेयर खराब होता है तो किसी का घर में मन नहीं लगता, सब दुखी होते हैं। एक अच्छी कहानी थी, एक ने मुझे बताई थी कि आदमी झूले पर झूल रहा था, तो बोले क्या बेवकूफ आदमी है, काम धंधा छोड़ के झूले पे झूल रहा है। बोले क्या करूं? बोले धंधा कर। बोले धंधा करने के बाद क्या करूंगा? बोले पैसा कमाओ। पैसा कमाने के बाद क्या करोगे? बोले घर बना। घर बना के बाद क्या करो? बोले गाड़ियां लो, मर्सिडीज लो। फिर क्या करूं? बोले आनंद से रहो। बोले वही तो कर रहा हूं। <laughs> इसका मतलब यह है, ये गाड़ी, घोड़े, सत्ता, संपत्ति, इससे कोई समाधान नहीं मिलता। समाधान मानने के ऊपर होता है, और समाधान व्यक्तित्व में जब अच्छे संस्कार होते हैं तो जीवन जीने का एक साइंस, विज्ञान हमको समझ में आता है। और मुझे खुशी है कि जया किशोरी जी आपका मार्गदर्शन करने वाली है। मेरी भी इच्छा थी कि उनका मार्गदर्शन मैं सुनूं, और मुझे और तीन कार्यक्रम में राह देख रहे हैं, इसलिए मैं आज मेरे नसीब में नहीं है उनका मार्गदर्शन सुनना। मैं उनकी क्षमा मांगता हूं और आप सबके उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए Suryoday college of engineering and technology management को हृदय से नए नए इनोवेशंस के लिए, रिसर्च के लिए अभिनंदन करता हूं, धन्यवाद देता हूं और मेरी बात समाप्त करता हूं। नमस्कार।
तो मैं हमेशा कहती हूं, जो भगवान पर इस अपनी परिस्थितियों की वजह से सवाल उठाते हैं, जिज्ञासा वाले सवाल बहुत welcome है, जरूर करिए, पर जब परिस्थिति के सवाल के भगवान गलत करता है, भगवान ने, मैं कहती हूं आपसे आपकी जिंदगी नहीं संभलती, सिर्फ एक जिंदगी आपको संभालनी है कि आपसे आपकी जिंदगी नहीं संभलती और प्रश्न उससे कर रहे हो जो दुनिया चला रहा है। पहले अपनी जिंदगी तो ठीक से रख लो, उसके तो हर पड़ाव पे आपको है कि मैं ये क्या करूं, अब क्या करूं, ऐसे कैसे करूं, ये गलती हो गई। और जो युगों से दुनिया अच्छे से चला रहा है, कोई अपग्रेड की जरूरत नहीं पड़ी उसको। जब आप लोगों को सुनते हैं तो एक बहुत अच्छे स्पीकर है सोनू शर्मा जी, उनकी एक बात मुझे बड़ी अच्छी लगी जब वो बताते हैं कि आज व्यक्ति फोन बना रहा है, हर साल अपग्रेड हो रहा है, तो क्या आपको पहले साल पता नहीं चलता अगले साल क्या क्या गलतियां हैं वो पहले ही ठीक कर लूं, लेकिन हर साल एक नई गलती निकलती है और कहते हैं हमने इसको ठीक कर दिया। भगवान ने एक ही इंसान बनाया, आज तक चलता आ रहा है। कोई अपग्रेड की जरूरत, जहां कान लगाए वही कान है, जहां नाक लगाया वहां ऐसा थोड़ी लगा, नहीं अब कान थोड़ा बदल देते हैं, ये आंखें कहीं और लगाते हैं। एक इंसान बनाया, ऐसी प्रकृति बनाई जिसको अपग्रेड करने की कभी जरूरत ही नहीं पड़ी। तो जो ऐसी दुनिया चला रहा है उससे क्या प्रश्न कर रहे हैं हम? तो इन तीन चीजों को अपनी जिंदगी में जब आप उतारते हैं, आप संस्कारों को अपनी जिंदगी में उतारते हैं। और मैं हमेशा कहती हूं यही चीजें हैं जो सफल रहने में आपकी मदद करेंगे। सफल होने में तो और दस चीजें हैं, ये भी कर रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, अलग अलग टेक्निकल काम भी कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी का रास्ता अपना रहे हैं, विज्ञान का रास्ता अपना रहे हैं, पर अध्यात्म आपको सफल रहने में मदद करता है। होने में करे ना करे, पर रहने में जरूर मदद करेगा। और अपनी इस बात को मैं एक ही विचार के साथ खत्म करूंगी कि अध्यात्म अध्यात्म का मतलब यह नहीं कि आप मॉडर्निज्म से दूर हो जाइए, बिल्कुल नहीं। बस आपको एक ही काम करना है कि आजाद रहो विचारों से, पर बने रहो संस्कारों से। आपके विचार जितने ऊंचे हो सके, खुले बड़े हो सके, लेकिन जब आपके संस्कार अच्छे होते हैं तो आपको पता होता है कि मेरी लिमिट कहां तक है, मेरे प्रिंसिपल्स क्या है। और याद रखना, जो व्यक्ति ये नहीं जानता कि मेरी जिंदगी का मूल्य क्या है, मेरी जिंदगी का उद्देश्य क्या है और मेरी जिंदगी के प्रिंसिपल्स क्या है, वो कभी भी सही रास्ते पर नहीं चल सकता। फिर उसको तो जो गलत सही जो दिखेगा वो सक्सेसफुल होने के लिए वो करेगा। तो आपके प्रिंसिपल्स आपको पता होने चाहिए कि मुझे चाहिए वो, लेकिन रास्ता मेरा यही होगा, रास्ता कहीं और मैं घुमा फिरा के, जो आपको हमारे आदरणीय नितिन गडकरी जी ने कहा कि शॉर्टकट, क्योंकि शॉर्टकट का सक्सेस शॉर्ट समय तक रहेगा, लेकिन वही सही रास्ते पर मेहनत करके, धैर्य के साथ मेहनत करोगे, काम करोगे, उसके बाद जो सफलता मिलती है वो जिंदगी भर रहती है, वो आपसे कोई छीन नहीं सकता।
इस अवसर पर nagpur पहुंची मशहूर मोटिवेशनल स्पीकर जया किशोरी ने भी उद्घाटन समारोह को संबोधित कर भावी इंजीनियरों का मार्गदर्शन कर मनोबल बढ़ाया। INBCN news के लिए अजित कुंवर के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।